Eye flu ये क्या है, कहाँ से आया, यह आंखें लाल कैसे कर देता है, क्या यह हमें देखने से फैल सकता है, ये होता क्यों है? ऐसे बहुत से सवाल आपके मन में आजकल आ रहे होंगे क्योंकि eye flu बहुत तेजी से फैल रहा है। और इसमें सबसे बड़ी समस्या तो ये है कि बहुत से लोग कहते हैं ये देखने से फैलता है, तो नहीं भाई, देखने से बस नजर लगती है, कोई eye flu या कोई वायरस नहीं फैलता है। हाँ, इससे ये बता दें, ये बात पता चलती है कि जो हमारा eye flu है वो एक वायरस यानी कि एडिनो वायरस की वजह से हो रहा है। ये समस्या बारिश के दिनों में बहुत ज्यादा आती है क्योंकि मौसम में नमी होती है और वायरस को नमी ही चाहिए आने के लिए। यही वजह है कि आजकल ये बहुत तेजी से फैल रहा है और हर दूसरे तीसरे व्यक्ति की आंख में है ये। अब बात रही ये एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में जाता कैसे है, देखने तो फैलता नहीं है। तो हाँ, होता यह है कि जब हम लोग अपनी मुंह को पोंछते हैं या अपने आंख में हाथ लगाते हैं जिसके conjunctivitis हुआ है ऑलरेडी, ठीक है, तो क्या करते हैं जब लोग आंख लगाते हैं हाथ में तो किसी ना किसी फ्लोर को, किसी ना किसी स्पेस को छूता ही छूता है, नॉर्मल सी बात है। और जब एक नॉर्मल व्यक्ति उसको छू लेता है, उसी स्पेस को वापस छू लेता है, तो वायरस उसके हाथ में आ गया। अब उसने कभी मुंह धोया, पोछा, अपनी आंख में लगाया तो उसके भी ट्रांसफर हो गया। कॉमन सिम्टम है इसके, आंख लाल होती है, हल्की सी जलन होती है, बहुत सारे आंखों में बिल्कुल लालपन आ जाता है। वैसे तो यह नॉर्मली ठीक हो जाता है एक हफ्ते में, पर हम चाहें तो इसमें कोई भी एंटीबायोटिक डाल सकते हैं, डॉक्टर की एडवाइस से डाल सकते हैं, या हम लोग गर्म पानी से, हल्के गर्म पानी से सिकाई कर सकते हैं, नॉर्मल आंख धो सकते हैं, तो ये नॉर्मलाइज हो जाता है, अपनी ओरिजिनल पोजीशन में आ जाता है। तो इससे ज़्यादा डरना नहीं है, इससे कुछ होता है नहीं, बस थोड़ा सा वायरस है, सब सही हो जाता है।